नमस्कार, मैं हूं आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
गुरुवार 29 दिसंबर 2022, शुभ विक्रम संवत दो हज़ार उन्नासी, संवत्सर का नाम नल, शाके संवत 1944, हिजरी संवत 1444, मुस्लिम मास जमादी उल सानी की पाँच तारीख, अयन उत्तरायण, ऋतु शिशिर, मास पोष।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
शुभ तिथि सप्तमी भद्रा संज्ञक तिथि रात्रि सात बजकर अठारह मिनट तक, तदुपरांत अष्टमी जया संज्ञक तिथि प्रारंभ हो जाएगी। सप्तमी तिथि में यदि समय शुद्ध हो तो यात्रा, सवारी, विवाह आदि मांगलिक कार्य, नाचना गाना, वस्त्र अलंकार, गृह आरंभ, प्रवेश, अन्य घरेलू उत्सव आदि शुभ कहे गए हैं।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र पूर्वा भाद्रपद उग्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र पूर्वाहन ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट तक, तदंतर उत्तरा भाद्रपद ध्रुव व उधरमुख संज्ञक नक्षत्र है। पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में कारीगरी, विद्या, कला, कृषि व जल यंत्र संबंधी कार्य और उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में समस्त शुभ व मांगलिक कार्य व घरेलू उत्सव आदि शुभ होते हैं।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की, साथ ही हम आपको बताएंगे आज का विशिष्ट योग।
योग व्यतिपात नामक नैसर्गिक अशुभ योग प्रातः ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट तक, तदंतर वरियान नामक नैसर्गिक शुभ योग है। व्यतिपात योग में शुभ व मांगलिक समस्त कार्य वर्जित हैं। करण गर नामकरण प्रातः आठ बजकर एक मिनट तक, तदंतर वणिज नामकरण रात्रि सात बजकर अठारह मिनट तक तथा इसके बाद अंतरात तक छह बजकर छप्पन मिनट तक भद्रा है।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव आज गुरु गोविंद सिंह जयंती, व्यतिपात पुण्य मुनि राजेंद्र सुरेश्वर जन्म स्तुतिक जैन शरद उत्सव प्रारंभ, तीन दिन का माउंट आबू तथा पंचक संपूर्ण दिवारात्रि है।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा चंद्रमा मीन राशि में दिवारात्रि। ग्रह राशि नक्षत्र परिवर्तन। सूर्य पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से, शुक्र मकर में शाम चार बजकर तीन मिनट से तथा बुध वक्री अपराह्न तीन बजे से। दिशाशूल गुरुवार को दक्षिण दिशा में यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज उत्तर दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहु काल दोपहर बाद एक बजकर तीस मिनट से दोपहर तीन बजे तक राहु काल वेला में शुभ कार्य आरंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योग अनुसार आज उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में प्रसूत स्नान, नामकरण, अन्नप्राशन, आठवां पूजन, पुंसवन, सीमंत कर्म, हल प्रवहन व विपणी व्यापार आरंभ के शुभ मुहूर्त हैं। श्रेष्ठ चौघड़िए। आज सूर्योदय से प्रातः आठ बजकर छत्तीस मिनट तक शुभ, पूर्वाहन ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट से अपराह्न तीन बजकर तीन मिनट तक क्रमशः चढ़ लाभ व अमृत तथा शाम चार बजकर इक्कीस मिनट से सूर्यास्त तक शुभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं। दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से दोपहर बारह बजकर उनचास मिनट तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्य आरंभ के लिए अत्युत्तम है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे। आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम दी, दू, थ, झ, ण आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि मीन है। मीन राशि के स्वामी देवगुरु बृहस्पति हैं। इनका जन्म लोहपात से है। सामान्यतः ये जातक धनी, सुंदर, बहुत बोलने वाले, विद्यावान, कलाकुशल, स्वकार्य में दक्ष तथा शीघ्र क्रोध आवेग में आने वाले होते हैं। इनका भाग्योदय प्राय 25 वर्ष की आयु तक हो जाता है। मीन राशि वाले जातकों की परिस्थितियों में अनुकूल परिवर्तन होगा। बिगड़े कार्यों में सुधार होकर अनुकूल सिद्ध होंगे। भूमि, भवन, जायदाद का लाभ होगा।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन ये भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।